हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस प्रीमियर लीग के मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा Leeds United versus Newcastle United के बीच। मैच का वेन्यू होगा लीड्स एंड किक ऑफ होगा शाम को 5 पीएम पे। तो न्यूकासल यूनाइटेड इस सीजन का one of the best Premier League club है। फिलहाल अगर मैं आपको पॉइंट्स टेबल दिखाऊं तो न्यूकासल अभी थर्ड स्पॉट में है और अच्छा चांस लग रहा है कि न्यूकासल जो है इस सीजन टॉप फोर के अंदर फिनिश कर लेगा। फिलहाल 34 में इन्होंने अपने 18 मैचेस जीते हैं, 11 ड्रॉ 5 लॉसेस हैं, 61 गोल स्कोर किए, 29 गोल कंसीड किए और 65 इनके पॉइंट है। ऑल्दो अभी भी इनका टॉप फोर पूरी तरह से सिक्योर नहीं हुआ, चांसेस आइए कर लेंगे, लेकिन उनके लिए जो बचे हुए चार मैचेस हैं उसमें लगभग दो मैचेस तो इनको जीतने ही होंगे। इस वजह से आज वाला मैच श्योरली न्यूकासल टारगेट करने वाला है। इनके अपोनेंट होंगे लीड्स। लीड्स इस सीजन बहुत खराब खेली है और अभी वन ऑफ द फेवरेट्स नजर आ रही है रिलीगेट होने के लिए, क्योंकि ये टीम 19 स्पॉट में है। 35 में इन्होंने सिर्फ सात मैचेस जीते हैं, नौ ड्रॉ उन्नीस लॉस हैं, 44 गोल स्कोर किए। लीग में सबसे ज़्यादा इन्होंने 69 गोल कंसीड कर दिए और 30 इनके पॉइंट है। अब अगर लीड्स को यहाँ से सर्वाइवल करना है, सेवन एटीन से ऊपर फिनिश करना है, तो बचे हुए तीन में लगभग दो मैचेस तो जीतने होंगे, बाकी इनको ऑल टीम के रिजल्ट में भी डिपेंडेंट रहना होगा। फिलहाल अगर आप देखेंगे ओवरऑल लीड्स का सीजन बिल्कुल अच्छा नहीं गया, लेकिन last season last match sorry under new manager Sam Allardyce, क्योंकि उससे पहले उनके मैनेजर गार्सिया सैक हो गए थे, एक न्यू मैनेजर आए सैम एलरडाइस जो बहुत एक्सपीरियंस मैनेजर है, एक रिलीगेशन स्पेशलिस्ट माने जाते हैं उनको, रिलीगेशन से वो टीम्स को सेव जनरली करवा देते हैं। उनके अंडर में लीड्स ने एक मैच खेला जो सिटी के अगेंस्ट हुआ लास्ट मैच, और उसमें काफ़ी इंप्रूवमेंट जो है हमें नजर आई थी। खासतौर पे डिफेंसिवली सिटी के अगेंस्ट उन्होंने सिर्फ दो ही गोल कंसीड किए थे। तो लीड्स आई थिंक एलरडाइस के अंडर में इतनी जल्दी गिव अप नहीं करने वाली, ये पूरी तरह से रिलीगेशन जोन से ऊपर आना चाहेंगे। तो ये मैच जो है ना वो न्यूकासल के लिए उतना ईजी भी नहीं होगा जितना ऑन पेपर नजर आ रहा है, क्योंकि आप जानते होंगे जो टीम अपने सर्वाइवल के लिए लड़ रही है वो टीम जो है काफ़ी ज़्यादा ट्रिकी हो जाती है, स्टबन हो जाती है और उनको हरा पाना उतना ईजी नहीं होता। बट स्टिल इस मैच में मैं बैक न्यूकासल को ही करूंगा बिकॉज लीड्स के कंपैरिजन में ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है। ऑल दो लास्ट मैच हारी है लेकिन ओवरऑल फॉर्म भी रिसेंटली काफ़ी अच्छी है। लेकिन अगर यहाँ पे लीड्स इनको इनके अगेंस्ट एक ड्रॉ करा लेती है या सरप्राइजिंगली न्यूकासल को हरा देती है तो भी मुझे सरप्राइज नहीं होगा, लेकिन फिलहाल मैं बैक न्यूकासल को ही करने वाला हूँ। अब मैं एक बार आपको दोनों टीम का लास्ट मैच का रिजल्ट दिखाता हूँ। तो न्यूकासल अपना लास्ट मैच टू नील से आर्सेनल से हार गई, जबकि लीड्स भी अपना लास्ट मैच टू वन से हारी, जो एक गोल आया था वो रोड्रिगो ने सब्सिट्यूट से आके स्कोर किया था। बाकी मैंने आपको बता दिया ऑल दो लीड्स टक्कर दे सकती है, लेकिन इस मैच में हम बैक न्यूकासल को ही करने वाले हैं। सबसे मेन चीज़, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम अपडेट होगी वो आपको हमारे Telegram Channel में मिलेगी। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम आ जाते हैं डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले बात न्यूकासल की करते हैं। मेरे अकॉर्डिंग ये फेवरेट्स होंगे। अभी मैं इनके मैक्सिमम प्लेयर यानी कि मैं सेवन प्लेयर न्यूकासल के पिक करूंगा स्मॉल लीग में।
तो न्यूकासल के लिए लॉन्ग स्टाफ बाहर हैं। अब इनकी प्रोबेबल इलेवन देखते हैं। निक पोप इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर होंगे Trippier, Schar, Botman and Dan Burn. Although इस पूरे सीजन में जो बेस्ट डिफेंस है वो न्यूकासल का रहा है, लेकिन लास्ट वन एंड हाफ या वन मंथ से आप देखना इन्होंने उतनी ज़्यादा क्लीन शीट नहीं रखी है, एक आध गोल ये कंसीड कर दे रहे हैं। दूसरी तरफ लीड्स अपने सर्वाइवल के लिए खेल रही है, तो I think गोल वो निकाल सकते हैं न्यूकासल के अगेंस्ट। इस वजह से ऑल्दो न्यूकासल की क्लीन शीट आ सकती है, लेकिन अभी मैं चारों डिफेंडर नहीं ले जा रहा हूँ, मैं इनका एक extra defender sorry extra midfielder ले जाऊंगा। फिलहाल अभी मैं इन चार में जो तीन डिफेंडर पिक कर रहा हूँ उसमें ट्रिपियर और शार तो मेरी टॉप टू चॉइस हैं। ट्रिपियर आप जानते होंगे लीग के बेस्ट फुल बैक में काउंट होते हैं, अटैकिंग वाइज भी अच्छे हैं, डिफेंसिवली अच्छे हैं, जबकि शार हेडर में भी सॉलिड और पीछे से लॉन्ग बॉल्स वगैरह देते हैं, असिस्ट पोटेंशियल भी इनके पास अच्छे हैं और डिफेंसिवली भी अच्छे हैं। इन दोनों को तो मैं श्योरली पिक करूंगा। जो थर्ड डिफेंडर होगा उसमें मैं बॉटमैन या बर्न में आपको चॉइस दूंगा। फिलहाल मैं बॉटमैन के साथ गया हूं क्योंकि रिसेंट कुछ मैचेस में बर्न से बेटर खेले डिफेंसिवली भी और बॉक्स में भी काफ़ी बार गोल मारने के क्लोज आ रहे हेडर से, जबकि बर्न ऑल्दो हाइट काफ़ी लंबी है, हेडर में अच्छे हो सकते हैं, लेकिन उतना ज़्यादा इंपैक्ट नहीं डाल पा रहे। इस वजह से मेरे अभी के लिए थर्ड डिफेंडर बॉटमैन है, बट अगर आप चाहे तो आप बॉटमैन के प्लेस में बर्न भी पिक कर सकते हैं। या आपको लग रहा है क्लीन शीट आएगी न्यूकासल की वन नील टू नील टाइप की स्कोर लाइन होगी, आप चारों डिफेंडर के साथ भी जा सकते हैं। मिडफील्ड थ्री होंगे विलक, गिमारेश एंड जॉलिंगटन। ऑल्दो तीनों अच्छे हैं, लेकिन फिलहाल मैं विलक हटा के गिमारेश और जॉलिंगटन को पिक कर रहा हूं। जॉलिंगटन इस सीजन बहुत अच्छी फॉर्म में है, गोल असिस्ट भी रेगुलर कर रहे हैं, डिफेंसिव वर्क भी कर रहे हैं, इस वजह से पिक कर रहा हूं। गिमारेश इनके one of the best player है, बहुत बहुत वर्ल्ड क्लास मिडफील्डर है, डिफेंसिव वर्क भी करते हैं, क्रिएटिविटी भी ऑफर करते हैं और बीच बीच में बॉक्स टू बॉक्स आके गोल असिस्ट भी करने में केपेबल हैं। तो मैं अभी के लिए गिमारेश जॉलिंगटन पिक कर रहा हूँ। ऑल्दो इस सीजन विलक का भी अच्छा किया, ये भी बीच बीच में गोल मार रहे हैं, थोड़ा बहुत डिफेंसिव कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं, लेकिन आप सबको पिक नहीं कर सकते, किसी ना किसी को हटाना पड़ेगा, ड्रॉप करना पड़ेगा। इस वजह से अभी के लिए मैंने विलक को ड्रॉप किया है। मर्फी बीच बीच में कुछ मैचेस में मर्फी ने भी अच्छा परफॉर्मेंस किया, बट कंसिस्टेंट मैं इग्नोर कर रहा हूं। अभी मैं फॉरवर्ड में विल्सन और ईसाक को भी कर रहा हूं, जो दो रेड हॉट फॉर्म में चल रहे हैं। विल्सन इनके टॉप स्कोरर है पंद्रह गोल चार असिस्ट के साथ, और ईसाक ने भी दस गोल और एक असिस्ट किया, और दोनों की रिसेंट फॉर्म बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव है। I think अगर आप न्यूकासल को बैक करें, आप ईसाक और विल्सन के कॉम्बिनेशन को कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। और पेनाल्टी भी इन दोनों में कोई लेगा, मेरे according most probably main choice penalty taker Wilson है, बैकअप में ईसाक है। हाँ, अगर विल्सन बैठते हैं, खाली ईसाक खेलते हैं और लेफ्ट में कोई और गॉर्डन वगैरह खेलते हैं, तो मोस्ट प्रोबेबली पेनल्टी जो है ईसाक ही लेंगे। तो ये न्यूकासल यूनाइटेड की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। बाकी ये मैंने न्यूकासल के सीजन के स्टेट लिखे हैं प्रीमियर लीग के, आप ये स्टेट देख लेना। बाकी अपोनेंट की बात करने से पहले वही चीज़ बता रहा हूँ, इस मैच की फाइनल टीम और अपडेट जो भी होगी वो आपको मेरे Telegram Channel में मिलेगी। तो Telegram Channel का लिंक आपको या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिएगा। अब हम बात करते हैं लीड्स यूनाइटेड की।
तो रोबलेस इनके गोलकीपर होंगे। अभी मैं गोलकीपर रोबलेस को ही पिक करूंगा, मेरे अकॉर्डिंग ज्यादा अटैक न्यूकासल कर सकती है, तो रोबलेस हमें अच्छे खासे सेव करके दे सकते हैं। चार इनके डिफेंडर हैं, एलिंग, क्रिश्चियनसन, वोबर एंड फिरपो। फिलहाल अभी वैसे मैं इनका कोई भी डिफेंडर नहीं ले गया हूं। इन केस अगर न्यूकासल इनकी थ्रैशिंग कर देती है, चार पांच गोल मार देती है, तो हो सकता है इनके कुछ कुछ डिफेंडर नेगेटिव में भी चले जाए। बट स्टिल आपको किसी के साथ जाना है, आप एलिंग के साथ जा सकते हैं, मेरी नंबर वन चॉइस है। ये डिफेंसिवली भी बहुत अच्छे हैं और अटैकिंग वाइज भी अच्छे हैं। तो फिलहाल मैं सिर्फ एक ही डिफेंडर रिकमेंड करूंगा, वो है एलिंग, लेकिन मैंने अभी के लिए पर्सनली किसी भी डिफेंडर को पिक नहीं किया। मैकिनी, फॉर्शा, रोका तीनों आपको डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं, तीनों सेंट्रल मिडफील्डर हैं, तीनों से बहुत ज़्यादा गोल असिस्ट भी एक्सपेक्ट मत करना। फिलहाल मैं अभी के लिए रोका के साथ गया हूँ क्योंकि रोका कुछ कुछ कॉर्नर्स वगैरह भी ले रहे हैं, डिफेंसिवली भी अच्छे हैं, क्रिएटिविटी भी ऑफर करते हैं। ऑल्दो फॉर्शा मैकिनी भी ठीक ठाक है, लेकिन फिलहाल अभी के लिए मैं मिडफील्ड में रोका के साथ गया हूँ। और मेरी मिडफील्ड में दूसरी चॉइस है Jack Harrison. Harrison I think Leeds के one of the best player माने जाते हैं। चार गोल और सात असिस्ट कर चुके हैं, गोल असिस्ट रेगुलर करते हैं, डिफेंस की कंट्रीब्यूशन भी देंगे, क्रिएटिविटी भी ऑफर करते हैं, सिलेक्शन भी काफी आई है। तो मैं रोका के अलॉन्ग साइड हैरिसन को पिक करके चल रहा हूँ। रोड्रिगो मोरेनो और गनोंटो आपको फॉरवर्ड सेक्शन में मिलेंगे। ऑल्दो पर्सनली मुझे गनोंटो बहुत पसंद है, मैंने काफी पास्ट में लीड्स के मैचेस में इनको पिक भी किया, पेसी हैं, स्किलफुल हैं, लेकिन लास्ट मैच में under new manager Sam Allardyce इनके मिनट्स सिक्सटी से भी कम थे, इस वजह से मुझे इनके अभी के लिए मिनट्स एश्योर नहीं लग रहे, तो मैंने गनोंटो पिक नहीं किया। बट मैं इनके मेन मैन रोड्रिगो मोरेनो को पिक करूंगा, जिन्होंने लास्ट मैच में सब्स्टिट्यूट से आगे गोल मारा और आज रूमर सारे इनको स्टार्ट मिलने वाला है। टॉप स्कोरर है इस सीजन के बारह गोल के साथ, एक असिस्ट कर चुका है और मोस्ट प्रॉब्ली अगर बेमफोर्ड नहीं खेलते पेनाल्टी भी लेंगे। तो जिस तरह की फॉर्म में रोड्रिगो मोरेनो है, I think ये मस्ट भी हो जाते हैं। और बाकी आप जानते हैं लीड्स सर्वाइवल के लिए खेल रही है, तो इन सभी प्लेयर्स की मोटिवेशन लेवल हाई होगी, तो I think Leeds यहाँ पे स्कोर कर सकती है। बट अगर रोड्रिगो मोरेनो के प्लेस में पैट्रिक बेमफोर्ड खेलते हैं, फिर मुझे उन पर बहुत ज़्यादा ट्रस्ट नहीं है क्योंकि वो बहुत इनकंसिस्टेंट से रहे सीजन। तो अगर आपको बेमफोर्ड नहीं लेने हैं तो अब अगर आप बेमफोर्ड खेले उनके प्लेस में फोर्शा या एलिंग में किसी एक को पिक करके चल सकते हैं। फिलहाल मैं एज्यूम कर रहा हूँ रोड्रिगो मोरेनो खेलेंगे, तभी मैंने रोड्रिगो मोरेनो को पिक किया है। तो ये लीड्स यूनाइटेड की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से भी आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। बाकी ये मैंने लीड्स के सीजन के स्टेट लिखे हैं प्रीमियर लीग के, आप ये स्टेट देख लेना। अभी जो मेरी prediction है, मैं टू वन न्यू कासल विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ। ऑल्दो मेरे अकॉर्डिंग लीड्स टक्कर दे सकती है, लेकिन यहाँ पे मैं बैक जो है न्यू कासल को ही करने वाला हूँ। तो अभी ये मेरी डेमो ऑफ टीम है। गोलकीपर मैंने रॉबलेस लिए लीड्स से, मैंने तीन न्यू कासल के अभी के लिए डिफेंडर लिए, बॉटमैन है, शार है, ट्रिपियर है। मिडफील्ड में ब्रूनो गिमारेश, जॉलिंगटन को मैंने पिक किया, लीड से मैंने पिक किया रोका और हैरिसन को। अब फॉरवर्ड में मैंने अलेक्जेंडर इसाक पिक किया, विल्सन पिक किया और मैंने रोड्रिगो मोरेनो को पिक किया है। अगर आपको लग रहा है कि मे भी शायद न्यू कासल क्लीन शीट रख ले, लीड्स स्कोर नहीं कर पाएगी, तो आप सीधे सीधे रोड्रिगो मोरेनो हटा के भी या तो मिडफील्ड में फोर्शा ले सकते हैं या आप डिफेंस में एलिंग के साथ जा सकते हैं। फिलहाल हम न्यू कासल को बैक कर रहे हैं, तो सीवीसी में करूंगा ईसाक और विल्सन के कॉम्बिनेशन को।
जो दोनों रेड हॉट फॉर्म में चल रहे हैं। अभी आपके ऊपर है, आपको इनमें से किसको कैप्टन किसको वाइस कैप्टन करना है। फिलहाल मैं कैप्टनसी अपनी ईसाक को दे रहा हूँ, वाइस कैप्टनसी विल्सन को, लेकिन आप सिंपली इनका रिवर्स भी कर सकते हैं। अगर इन दोनों में कोई एक ही खेलता है उस केस में मैं मान लीजिए ईसाक खेले तो कैप्टनसी तो इनको दूंगा, वाइस कैप्टनसी या तो फिर मैं ट्रिपियर को दे सकता हूँ, जॉलिंगटन को, और अगर आपको लग रहा है क्लोज मैच होगा आप रोड्रिगो मोरेनो को भी वाइस कैप्टन कर सकते हैं। तो अभी ये मेरी डेमो रफ टीम थी। अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको मेरे Telegram Channel से ज्वाइन करना है, तो मेरे Telegram Channel का लिंक आपको या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए।